हम INDIA और भारत दोनों नाम को हम कबूल करते हैं और गर्व अनुभव करते हैं, क्योंकि अभी अभी जो हमने चंद्रयान जो मिशन भेजा वो कौन से एजेंसी ने भेजा? वो इसरो ने भेजा। इसरो में आई किसका है? INDIA है। हमारे जो इंजीनियर्स पूरे विश्व भर में बड़े-बड़े कंपनियों के सीईओ हैं, वो कौन से इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट से निकलते हैं? आईआईटी। वो आईआईटी में आई क्या है? INDIA. वो मैनेजमेंट जो डिग्री लेते हैं आईआईएम से, वो आई, आई क्या है? वो भी आईआईएम है, वो INDIA है। हमारे पुलिस के जो जवान हैं जो आज देश की सुरक्षा करते हैं, वो आईपीएस, उसमें आई क्या है? INDIA. तो ये मुझे अफसोस लगता है कि चाहे भारत हो चाहे INDIA है तो अपना ही, और उस, उसको लेकर हमको गर्व महसूस करना चाहिए। लेकिन बीजेपी की राजनीति आज इतने नीचे स्तर तक गई है, इसका साफ-साफ अंदाज़ा हम ये लगा सकते हैं कि INDIA अलायंस इतनी जल्दी से जो बन गया, इतने बढ़िया तरीके से जो बन गया, इसको इतने, इसको आज लोग इतना स्वीकार कर रहे हैं, प्यार कर रहे हैं, सम्मान कर रहे हैं, इसको लेकर आज बीजेपी डर गई है और बेबुनियाद आज वो काम करना चाहती है। अगर सदन चला रहे हैं तो सदन में एक कानून लाए कि पेट्रोल का दाम साठ रुपए से ज़्यादा नहीं होगा। सदन में कोई कानून लाए कि गैस सिलेंडर का दाम आज 600 से ज़्यादा नहीं होगा। अगर 600 से ज़्यादा हुआ या पेट्रोल का दाम एक सीमा के बाद बढ़ गया तो उसका भरपाई ग्राहक नहीं सरकार करेगी। इस प्रकार के बिल लाए। मुद्दे आज बेरोजगारी के हैं, मुद्दे आज महंगाई के हैं और, और ये हमारे देश के नाम को बदनाम करने में लगे हुए हैं।